कॉन्फ्रेंस रखी है मतलब मतलब क्या उद्देश्य है आपका प्रेस कॉन्फ्रेंस का?
सबसे पहले तो आप सबका को नमस्कार। टोहाना की जनता को, बड़े बुजुर्गों को, नौजवान साथियों को, माताओं बहनों को मेरा प्रणाम। आज की ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, इसका मेरे दो उद्देश्य हैं। एक तो चुनाव के दौरान एक मैं किसान परिवार से हूँ, किसान हूँ, और इलेक्शन कमीशन की तरफ से मेरे को जो चुनाव चिन्ह मिला, बड़ी खुशी की बात है, सभी टोहाना वासियों के लिए खुशी की बात है कि किसान का निशान ही मेरे को मिला है। तो एक तो ये है कि मैं जो पोस्टर है मेरा इसका चुनाव का, चुनाव चिन्ह का किसान का, वो पोस्टर जारी कर रहा हूँ। और दूसरा कि इस चुनाव के अंदर मैं आने का मेरा उद्देश्य क्या है, दूसरा ये है, इनके मैं ये सबसे पहले तो अपना जो है वो पोस्टर जारी कर रहा हूँ। और एक ये है कि कुछ लोगों का मानना है कि मैं किसी के द्वारा चुनाव में खड़ा किया गया हूँ या फिर मैं किसी लालच में खड़ा हुआ हूँ। तो आज मैं ये बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ कि एक विश्वास दिलाता हूँ टोहाना की जनता को कि मैं किसी के राजनेता के या किसी पार्टी के कहने से मैं, मैं किसी के कहने से खड़ा नहीं हुआ हूँ, और ना ही इस चुनाव में मैं किसी के कहने से या किसी राजनीतिक पार्टी के या किसी राजनेता के कहने से मैं अपना जो चुनाव वापस नहीं लूँगा, बल्कि इस जंग के मैदान में उतरा हूँ तो उस जंग को मैं आखिर टाइम तक लड़ूंगा। और इसके लिए विश्वास दिलाने के लिए मैं, मेरे दो बेटे हैं बिल्कुल छोटे छोटे, मैं उनकी कसम खाता हूँ कि मेरा जो उद्देश्य है इस चुनाव में यही है कि ये जो मौजूदा व्यवस्था है जो परेशान कर रही है हर आदमी को, हर परिवार को, इस व्यवस्था को बदलना। जो ये बड़े बड़े धन्ना सेठ करोड़पति जो लोग हैं, इन्होंने जो टोहाना की जनता का, हरियाणा की जनता का, देश की जनता का जो खून निचोड़ रखा है, इसके खिलाफ मैं खड़ा हुआ हूँ। और इसका विश्वास मैं ये दिलाता हूँ, मैं अपने दोनों बच्चों की कसम खाता हूँ कि मैं अपनी जिंदगी में अगर राजनीति में कदम रखा है, अपनी जिंदगी में ना कभी भ्रष्टाचार करूंगा और ना ही करने वालों का कभी साथ दूंगा। दूसरी बात रहा, मेरा उद्देश्य क्या है इस चुनाव में लड़ने का। सबसे पहला जो मेरा मेन है कि हरियाणा के अंदर 25 लाख नौजवान बेरोजगार हैं, पढ़े लिखे बेरोजगार जो बीए, एमए, पीएचडी करे हुए ग्रुप डी का फार्म भरते हैं, उनके लिए लड़ना कि एक कानून बनाए बनाए सरकार और उस कानून के तहत उस कानून में एक बजट निर्धारित करे नौजवानों को रोजगार के लिए, नौकरी के लिए।
उसके तहत सभी नौजवानों को नौकरियाँ दी जाएँ और ये संभव है, सौ परसेंट संभव है। जो सरकार ये कह रही है कि हम एक लाख नौकरियाँ दे दी, दो लाख दे दिया, हम दो लाख देंगे, हम डेढ़ लाख देंगे, बल्कि ये हमारे को झूठ बोल रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि हरियाणा के हर पढ़े लिखे नौजवान को नौकरी दी जा सकती है, बस शर्तें उसमें सरकार और राजनेताओं की नीयत और नीति सही हो। दूसरा जो मेरा उद्देश्य है कि आज हरियाणा के अंदर, देश के अंदर लाखों परिवार नशे के कारण बर्बाद हो गए, जिसमें चिट्टा, स्मैक, गांजा, हीरोइन, मेडिकल नशा, लाखों नौजवान इसकी भेंट चढ़ के अपनी जान जो है वो दे चुके हैं। इसको खत्म करने का मेरा उद्देश्य है। इसमें मेरे, मैं किसी भी प्रकार की कोई रैम किसी बेचने वाले के या किसी सप्लायर के प्रति मेरे अंदर नहीं है। उनको किसी जो भी रास्ता ठीक लगेगा इस नशे को मिटाने के लिए, मैं उस रास्ते पर चलने का काम करूँगा, चाहे वो इनको उठा उठा के जेल में ठोकना है या फिर सीधा ठोकना है, लेकिन नशा खत्म करना मेरा सबसे अहम मुद्दा है। आज हो क्या रहा है आप लोग भी जानते हैं, पूरा टोहाना जानता है, पूरा देश जानता है कि नशे का जो कारोबार है वो कौन लोग करवा रहे हैं, नशे का कारोबार करने वालों को बचा कौन रहा है। यही राजनेता जो आज चुनाव मैदान में करोड़ों रुपए चुनाव के ऊपर लगा रहे हैं, यही राजनेता नशा करने वाले जो सप्लायर, बेचने वाले जो सप्लायर हैं, उनका साथ देते हैं, चाहे वो टोहाना के लीडर हों, चाहे वो हरियाणा के लीडर हों, चाहे वो देश के लीडर हों। वो लोग जब भी कोई सप्लायर पकड़ा जाता है, बेचने वाला पकड़ा जाता है, उनको छुटाने का काम ये राजनेता करते हैं। इनका मैं बिल्कुल इनके उलट हूँ। मैं किसी भी नशे का कारोबारी को, नशा को बेचने वाले को मैं कभी जिंदगी में अपने में कोई सपोर्ट नहीं करूँगा, कभी उनका साथ नहीं दूँगा, बल्कि उनको खत्म करने का काम करूँगा।
आप बड़े लंबे समय से आप पार्टी के अंदर काम करते हैं, लेकिन ऐसी क्या नौबत आई कि आपने आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर पर्चा भर के चुनाव लड़ने की सोची?
देखिए, मैं आम आदमी पार्टी में काम कर रहा था। मेरा एक उद्देश्य था कि पंजाब के अंदर भगवंत मान और उसकी पार्टी बड़े चिल्ला चिल्ला के कह रही थी कि हम पंजाब के अंदर नशा खत्म करेंगे, नशा खत्म करेंगे, नशा न घर उजाड़ दिए। लेकिन आज पंजाब के अंदर भगवंत मान की सरकार बने को ढाई साल हो गए, लेकिन कितना नशा बंद हुआ ये हम सब देख रहे हैं। ये मेरा दूसरा, वो कह रहे थे कि हम नौजवानों को बाहर नहीं जाने देंगे, उनको यहाँ पर नौकरियाँ देंगे। ढाई साल के अंदर वो खुद अपने मुँह से कह रहे हैं कि हमने बयालीस हजार नौजवानों को नौकरी दी। बयालीस हजार सिर्फ ऊँट के मुँह में जीरे के सम्मान है। तो ये मेरा मानना था कि भाई ना इनने रोजगार पे काम किया, ना इन्हें नशे पे काम किया, ना इन्हें भ्रष्टाचार, जो जिन राजनेताओं से के भ्रष्टाचार से तंग थे, वही राजनेता आज पंजाब के अंदर चाहे वो विधायक बन रहे हो, चेयरमैन बन रहे हो, भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, वो पैसा कमाने में व्यस्त हैं। इसलिए मेरा उनके साथ कोई मन नहीं मिला। ये नहीं कि उन्होंने कोई टिकट का कोई मेरा हो, मैंने कल लगभग ढाई साल से आम आदमी पार्टी के किसी भी पद पर नहीं हूँ।
किसान आंदोलन की लहर आई थी, उस लहर में चढ़कर कांग्रेस की जो सांसद सिरसा लोकसभा से बनी जीत गई, अब वो गायब है लगभग। देखिए हमने ऐसा तो नहीं है कि आप भी विधायक बन जाओ और आप भी गायब हो जाओ।
देखिए, मैंने कसम खाई है कि मैं विधायक बनने के लिए नहीं, बल्कि एक व्यवस्था बदलने के लिए इस मैदान में उतरा हूँ। विधायक बनना होता तो मैं किसी राजनीतिक पार्टी के मालिक के किसी बड़े नेता के जाके पैर छू लेता और किसी तरह भी मैं टिकट ले सकता था। इतना मालिक कर सकूँ था उतना करके इनकी तरह मैं भी एक राजनेता बन जाता, लेकिन मेरा ऐसा कोई उद्देश्य नहीं है।
आमतौर पर क्या होता है, जब सत्ता से बाहर होते हैं तो व्यवस्था परिवर्तन की बात करते हैं, सत्ता में आने के बाद सभी उसी कमीशन सिस्टम का हिस्सा बन जाते हैं।
अभी मैं थोड़ी देर पहले अपने दोनों बच्चों की कसम खाई है कि मैं कभी भी ना ज़िंदगी में राजनीति में आगे भ्रष्टाचार करूँगा, ना भ्रष्टाचार करने वालों का साथ दूँगा।
एक समय था चुनाव बड़ा सस्ता था, आज चुनाव बड़ा महँगा हो गया है कि आप इस इन धुरंधर लोगों को जितने उम्मीदवार इस चुनाव मैदान में हैं उनका सामना कर पाओगे?
देखिए, वो उनका जो चुनाव प्रचार है मेरे चुनाव प्रचार से कमज़ोर है। वो किसी ए, मैं टोहाना के अंदर लोगों से मिल रहा था, डोर टू डोर कर रहा था। टोहाना के लोगों ने कहा कि ज़िंदगी में पहली बार कोई विधानसभा का उम्मीदवार एमएलए का चुनाव लड़ने वाला हमारे से वोट मांगने आया है। और लोगों ने बड़े उत्सुक तरीके से कहा कि अब की बार हम जो है इन पार्टियों से तंग आ चुके हैं और एक आज़ाद उम्मीदवार जिसमें आपकी जो ए, सोच है उसके ऊपर हम मोहर लगाएँगे।
किसान आंदोलन में आपकी भी अहम भूमिका रही है। आप जब आजाद उम्मीदवार थे, क्या आपने भी किसानों से कोई बातचीत की है या उनका कोई समर्थन मिला?
देखिए, जो चुनाव है, किसान पहले भी कहते आए हैं कि हम किसी राजनीतिक पार्टी का साथ नहीं देंगे और ना ही हम राजनीति में आएँगे। जो लोग राजनीति में आए हैं, पार्टियाँ बनाई हैं, उनका साथ उन्होंने नहीं दिया है और आज भी वो कह रहे हैं कि हम खुला रूप से किसी भी राजनीतिक पार्टी का साथ नहीं करेंगे। लेकिन किसान की जो बात है, जिस किसान के लिए मैं लड़ा हूँ, जिस किसान के लिए मैंने सर फुड़ाए हैं, जिस किसान के लिए रोड जाम किए हैं, जिस किसान के लिए लट खाए हैं, वो किसान आज देख रहा है कि उसका सच्चा साथी इस चुनाव में कौन है। और वो चाहे वो गाँव का किसान हो, चाहे शहर का किसान हो, वो खुलकर मेरी सपोर्ट कर रहा है, खुले तौर पर कर रहा है और उसका परिणाम आपको चुनाव नतीजों के बाद मिलेगा।
ये जो जारी किया आपने, ये मैनिफेस्टो आपका या अलग से आएगा?
देखिए, मैनिफेस्टो मेरा, ये एक मेरी सोच है और मैनिफेस्टो जो मेरा है, मैनिफेस्टो में मेरा टोहाना का जो मेन मकसद है, टोहाना के अंदर लड़कियों की शिक्षा का मसला जो बड़ा गंभीर है,
अलग से आएगा।
हाँ जी, नहीं अभी मैं जारी कर रहा हूँ वो भी। हाँ, उसमें क्या है कि टोहाना के अंदर लड़कियों की पढ़ने की व्यवस्था कोई कॉलेज है नहीं, एक दुर्गा कॉलेज है लड़कियों का, एक अपना आईजी कॉलेज है। आईजी कॉलेज कॉमन कॉलेज है, भीड़ बहुत है, सीटें बहुत कम है। लड़कियों के लिए अलग से सरकारी कॉलेज बनवाना टोहाना के अंदर, ये मेरा उद्देश्य है। दूसरा, जाखल के अंदर कोई कॉलेज नहीं है, सीनियर सेकेंडरी स्कूल है। जाखल के अंदर कॉलेज बनाना ये एक मेरा उद्देश्य है। टोहाना के लिए जो एजुकेशन के ऊपर जो मैं काम करना चाहता हूँ, ये दो उद्देश्य मेरे हैं। तीसरा जो मेरा है, जो ट्यूबवेल कनेक्शन, किसान जब जरूरत होती है उसी समय अप्लाई करता है, लेकिन सरकारें उसको देती हैं पाँच साल छह साल बाद। वो जब भी सरकार से चाहे कैसा भी करूँ, सरकार से ये चीज लागू करवाऊं कि जब भी किसी किसान को ट्यूबवेल कनेक्शन की जरूरत है, वो जब भी अप्लाई करेगा उसी समय उस ट्यूबवेल उसको ट्यूबवेल कनेक्शन मिले, और जो शर्तें ट्यूबवेल कनेक्शन पर लगाई गई वो शर्तें हटवाने का काम करूँगा। और मुफ्त, अभी सरकार जो ट्यूबवेल कनेक्शन के ऊपर ढाई से तीन लाख चार लाख रुपए लेती है, लेकिन वो कनेक्शन पहले जो जिस तरह पहले मुफ्त मिलता था, ऐसे ही किसानों को ट्यूबवेल कनेक्शन मुफ्त दिलाने का काम करूँगा।
क्या आप चुनाव प्रचार के दौरान चुनाव के दिनों के अंदर कोई बड़ी जनसभा भी करेंगे?
नहीं, मैं बिल्कुल कोई जनसभा नहीं करूँगा, कोई मैं अपना ये बोलते हैं जो रोड रोड जुलूस, रोड शो, ऐसा भी मैं कुछ नहीं करूँगा। सिर्फ अपनी बात लेकर लोग, नहीं मैं अपने साथ गाड़ियों का काफिला कोई चलाऊँगा कि आओ तू भी आ मेरे साथ चढ़ ले, तू भी आ मेरे साथ चढ़ ले, ऐसा नहीं होगा। एक गाड़ी चलेगी या ज्यादा अगर कोई अपने कोई कहे कि मैं भी साथ चलना, तो वो अपना साधन लेके ही चल सकता है। मेरे भरोसे वो नहीं चलेगा कि मैं आपका साथ आया हूँ साथ देने के लिए कि आप गाड़ियों का प्रबंध करो और हम, मेरे पास एक गाड़ी है वो भी मैं रिश्तेदार की मांग के लेके आया हूँ, उसी से मैं अपना चुनाव प्रचार कर रहा हूँ, उसी से मैं अपना चुनाव लड़ रहा हूँ।
फील्ड में आप उतरते हैं आपको किस प्रकार का रिस्पॉन्स मिल रहा है?
फील्ड के अंदर रिस्पांस जो मिल रहा है वो बहुत अच्छा मिल रहा है। सभी लोग इन राजनीतिक पार्टियों से परेशान है, बहुत तंग है। वो कह रहे, इनको कह रहे हैं कि इनकी तो तसल्ली नहीं है, रात को सोते कहाँ पे हैं और सुबह उठते कहाँ से हैं, इनका पता ही नहीं है कि ये किस पार्टी में, आज रात को किस पार्टी में, सवेरे किस पार्टी में है, इनसे क्या उम्मीद करेंगे।
जो बड़ी पार्टियाँ हैं।
आप यही आरोप लगा रहे हो कि जो पार्टी दोनों पार्टियों पर रोक लगा रहे हो, जब आजाद उम्मीदवार जीत के जाता है तो उन्हीं की गोद में बैठता है।
बिल्कुल बैठते हैं, मैं नहीं कहता कि नहीं बैठते, बिल्कुल बैठते हैं। वो आजाद उम्मीदवार कहीं और से नहीं उतरे, बल्कि इन्हीं पार्टियों से टिकट नहीं मिली इसलिए वो आजाद उतरते हैं। मेरा एक उद्देश्य है, अगर मैं टोहाना की जनता मेरे को इस मुकाम पर पहुंचाती है और विधानसभा में भेजने का काम करती है, तो मैं सबसे पहले अगर सरकार को मेरे समर्थन की जरूरत होगी तो मैं ये जो बातें कही हैं इनके ऊपर लिखित में लेऊँगा कि अगर आप इनके ऊपर काम करते हो तो मैं सरकार का साथ दूँगा, सरकार के बनवाने में काम करूँगा, लेकिन साथ फिर भी नहीं दूँगा। केवल मेरा उद्देश्य है कि ये जो मेरी मांग है, मेरा उद्देश्य है, इसको अगर सरकार पूरा करती है तो मैं सरकार के साथ चल सकता हूँ, नहीं तो जैसे सड़कों के ऊपर यहाँ पर विरोध आंदोलन करता हूँ विधानसभा के अंदर भी इन मांगों को लेकर, आंदोलन होगा।
आखिरी सवाल है कि बड़ी बड़ी पार्टियाँ सत्ता में आने के लिए बड़े बड़े वादे कर रही है।
हाँ
फ़िलहाल अगर महिलाओं की बात करें, कांग्रेस पार्टी के बड़े बड़े नेता हैं जो महिलाओं को सरेआम बेइज्जत करते हैं, चाहे उनकी पार्टी की भी हो, चाहे कुमारी शैलजा जी के लिए लगा लीजिए, जयप्रकाश जी का बयान लगा लीजिए, तो क्या ये पार्टियाँ जो है आने के बाद कुछ भला कर सकती हैं या फिर ऐसे ही किस तरीके से देखते हैं?
हम्म। हम्म, हम्म। देखिए, ये अपनी मानसिकता जग ज़ाहिर कर रहे हैं ये लोग, चाहे वो कांग्रेस के हों, चाहे बीजेपी के हों, चाहे इनेलो के हों, वो केवल महिलाओं को ही नहीं बल्कि जो लोग सामाजिक रूप से पिछड़े हैं, अनुसूचित जाति से इन राजनीतिक पार्टियों में काम करते हैं, उन सबको मान ले कि एक नीचा दिखाने की कोशिश ये लोग करते हैं, क्योंकि ये अपने बहुत लंबे समय से जो राज में रहे हैं, राजनीति में रहे, राजनेता बन गए, ये अपने आप से बड़ा चौधरी किसी को मानने को तैयार नहीं, सबको दबाने की, कुचलने की कोशिश ये लोग करते हैं, चाहे वो महिलाएँ हों, चाहे वो दलित हो, चाहे वो पिछड़े हो, चाहे वो गरीब हो।
टोहाना हल्के को आप क्या अपील करना चाहते हैं?
मैं तो टोहाना आप हल्के से एक अपील करूँगा कि ये जो चुनाव है, ये चुनाव, इसको चुनाव मत मानिए। चुनाव होता है कि कोई चीज चुनना, लेकिन यहाँ ये चुनाव नहीं है ये, बल्कि आपका भविष्य तय करेगा ये चुनाव। आप किस तरह के लोगों को विधानसभा में भेज रहे हो, वो जाके आपके बच्चों का भविष्य तय करेंगे, आपका भविष्य तय करेंगे, आपकी खेती का भविष्य तय करेंगे, आपकी मजदूरी का भविष्य तय करेंगे, आपकी दुकानदारी का भविष्य तय करेंगे कि किसको क्या मिलेगा। तो इसलिए मेरी अपील है सभी से कि इन बड़े-बड़े जो लोग सालों से जो है अपना हमारे को नोच-नोच के जो खा रहे हैं, चाहे वो कांग्रेस के लोग हों, चाहे वो बीजेपी के लोग हों, चाहे वो जेजेपी के लोग हों, चाहे वो इनेलो के लोग हों, कि इनसे पीछा छुटाइए। आप लोग खुद ही कहते हो कि कोई अच्छा उम्मीदवार तो मिलता नहीं तो और क्या करें, विकल्प नहीं है हमारे पास। आज मैं कसम खा रहा हूँ, अपने बच्चों की कसम खा रहा हूँ कि मैं जिंदगी में कभी भ्रष्टाचार नहीं करूंगा, जिंदगी में कभी भ्रष्टाचारियों का साथ नहीं दूंगा, कभी नशा सप्लायरों का साथ नहीं दूंगा, ईमानदारी से संघर्ष करूंगा, आप लोगों की आवाज बनूंगा। इससे ज्यादा मैं विश्वास और नहीं दिला सकता कि कोई ये कहे कि छाती पाड़ के मैं हनुमान तो हूं नहीं, छाती पाड़ के दिखा दूं कि मेरे अंदर ये है, लेकिन इससे बड़ी कसम अगर कोई ये इनसे थोड़ी सी भी पूछ के देख लो, अगर ये आपकी बात का जवाब भी दे दें तो। तो यही अपील करूंगा कि भाई विश्वास कीजिए, एक विश्वास से बड़ी कोई चीज नहीं है। हम भी विश्वास करके लगातार सड़कों पर आंदोलन किए हैं, सड़कों पर लड़े हैं, इसी विश्वास के साथ कि हम जीतेंगे और हमने जीत भी हासिल की है।
धन्यवाद।